कोगो के एफिक्स के लिए बहुत दिनों के बाद हमें एक नया अपडेट देखनी को मिला है फ्लाइमी ओएज का जो कि मैं यहां पर यूज कर रहा और यहां पर क्या कुछ मोटिविकेशन, फीचर्स, कस्टुमाईजिशन, परफॉर्मेंस, असुद्स तेखनी को मिलता है उस से रिलेटर आपको सारी जनकार यहां पर मैं आपको दे दूँगा बस जरूरत आपको लास्ट टक वाच करने की ताकि आपको यह पता चल सके कि यह जो अपडेट आया है क फिर नहीं वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना हो चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब ताकि ऐसे इंट्रेस्टिंग अपडेट आपको रेगुलर मिलते रहे यहां पर फिलाल में एक प्रिमियम यूज कर रहा हूं जो कि आपको मेरे प्रिमियम वाले चैनल पर आपको मिल जाएगा प्रिमियम से रिलेटर आपको है जो डिस्केसर में डिटेल मिलेगा आप चेक आउट कर लेना आपको पसंद आएगा तब जोईन कर लेना बात करते इसके बाउट की तो यहां पर यह जो लुक चेंज हो गया है यह थीम के बज़ेसे तो इसे की नोरो म पुछता है कि आपको किस्टम करना चाहिए यह चाहिए रूट करना है तो मैजिक से या केस्यू नेस्ट या केस्यू से तो साइच चीज आप सेलेक्ट कर लेना अपने नीड के हिसाब से मैं लास्टम इंस्ट्रोलेशन गाइड अड़ कर दूँगा ताकि आपको दिक्कत ना आये बाकि यहां पर स्मूद्देस रियली में काफी यह बहतरी रहता इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आती चाहिए वो सेटिंग अंदर का हो यहां पर कंट्रोल सेंटर अगरा का हो यहां पर मुझे प्रॉलम नहीं फेस करने को मिला साथ साथ यहां पर जो कैमरा दिय जिसमें आपको कई सरे नए features unlock देखनी को मिल जाते हैं उसे आप चेक आउट कर लेना और वह सेम गैलरी आप यहां पर इस fly me OS के उपर भी डाल सकते हो और यूज कर सकते हो जो कि मैं यहां पर यूज कर रहा हूं कि क्यो प्रोपर काम कर जाता है उसमें कई सरे features add करे गए है तक आपको photo editing वाली चीज़े करनी रहती है तो यह gallery का latest update आपके बहुत काम आने वाला है आप उस video को चेक कर लेना और update कर लेना बाकि additional setting के हम यहां पर बात करते हैं तो यहां पर multi language support देखनी को मिल जाता है जो कि अच्छी बात है तो यहां पर language related आपको दिक्कत नहीं आती तो यह चीज़ का problem यहां पर आपको solve हो जाएगा बाकि वह circle to search आपको मिल जाता है गेंटर वो है floating window memory station यहां पर heart rate का भी option दिया गया है जो कि आप यहां से check out कर सकते हो बाकि battery का अंदर हम in करते हैं तो यहां पर आपको देखनी को मिल जाता है हमारा जो कि screen on timing है और बाकि यहां पर charging mode का option भी दिया गया है जो कि मैंने top speed पर डाल के check करा है बट क्या speed मिलती है वो मैं आपको यहां पर दिखाता हूं यहां पर आप देखोए कि हमारा जो charging speed है वो 17 मिनट में 35 गया है जो कि overall मैं कवा कि अच्छा है बठ्रास और better हो सकता था क्योंकि गर्मी का time है त तो वैसे में यह हो जाता है तो उसे आप ignore कर सकते हो face unlock fingerprint आपका working है display के अंदर आपका dark mode के option working रहते हैं कोई दिकत नहीं आते advanced structure है refresh rate का option है display resolution है 169 or 120 का भी option आपको यहां पर unlock मिल जाता है reading के अंदर यहां पर eye health notification का भी option देखनी को मिलता है जो कि some room के अंदर नहीं रहता ब 4x7 और 5x9 का जो कि overall सही है इसके बाद यहां पर अगर gestures की बात करें ज्यादा कुछ है नहीं animations की बात करें तो यहां पर ज्यादा कुछ आपको नहीं मिलता यानि जो launcher है वह हमारा simple सा ही रहता है इसमें आपको ज्यादा कुछ चीज़ें नहीं देखनी को मिलती notification के अंदर आपको देखनी को मिल जाता है notification जो कि 7 टक आप रख सकते हो बागे speed meter और और वही basic से सारे options आपको मिलेंगे lock screen के अंदर यहां पर वही सारे चीज़े है जिसमें कोई change नहीं है personalized के अंदर यहां पर AI dynamic wallpaper दिया गया बर प्रोलम क्या है ना कि मैंने जितना बार भी से try किया ना मुझे हर बार error देखनी को मिला है तो आप इसे चेक करना रूप बताना कि क्या आपके लिए working रहा है या फिन नहीं क्योंकि यह तो मुझे बार प्रोलम कर रहा है हो जाए तो वह तो भाई time बताएगा वट भी फिलार में इसे background में डाल देता हूं क्योंकि आगे चलते हैं यहां पर ज्यादा रूप नहीं सकते हैं बाकि यहां पर आपको अगर बात करें हमारे का उप्सन आपको मिल जाता है डिवाइस नीम चेंज कर सकते हो और इस्ट्राट डीम या फिर डेटा सेवर ऑन कर सकते हो अस्पूफ के अंदर यह में भी आपका स्टार्टिंग पर काम नहीं करें तो इक और इसे ऑन उफ कर लेना उसकार अपने फोटो स्टोर का डेटा के कर लेना आपका यह वर्किंग हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं आती बाकि जितने वी उप्सन है यह सारे वर्किंग है और फाइनल एक आपको यहां पर अप्लाई का उप्सन मिल जाता है और यह आपको देख रहे हो ना स्पूफ जो कि इंटेगिनिटी वगेरा का है तो यह कर ने यहां पर इसरो diferen यहां पर वर्किंग रहता है आपको यहां पर दिक्कत नहीं आती मैंने चेक कर रखायो मैं आपको detail डिखायेता हूं और एक क्रक हो गए वो आपको यहां पे change देखने को मिलेगा बाकी Notion icon का है यहां पे Hide Privacy Dot का है Disable Hands Up Notion Weather की Setting और Final Apply Setting जिसकी Help से आपको जो भी change यहां पर किया है वो नजर आ जाएगा यहां पर आप देखते हैं तो हमारा change हो चुका है और आपको हलका सा different look देखनी को मिल रहा होगा clock के अंदर जहांपे second भी enable हो चुका है और लक्सी आपको यहांपे animation दिखाई दे रहा होगा तो कई सर यहांपे option add किये गए हैं जो कि काफी अच्छी बात है बाके hidden setting में आपको notification expand का मिल जाता है beam का option मिल जाता है और यहांपे theme server और change करने का option भी दिया गया जो कि China to global global to China आप यहांपे कर सकती हो बाकी की reply बगेरा है और icon style जो कि यह इस भी मिल रहते है सारे setting के icon को change करना वो चीज़ आपको यहांपे मिलती है जो कि काम करता है और fingerprint का यहांपे आपको animation सोगेरा देखनी को मिल जाता है जिसमें से मैं यह यह यूज कर रहा हूँ बाकी चीज़े आप जो भी चाहिए यूज कर सकते हो अच्छे तरीकी से working रहता है यहांपे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आता और यहांपे आप देखो यह काफी ज़्यादा beautiful भी लगता है जो मैं यहांपे थीम यूज कर लें यहांपे भरवर के कस्टमाइसें आपको मिल जाते हैं जो कि आपको काफी ज़्यादा पसंद आने वाला है लेकिन एक premium theme है जो कि मैंने premium चैनल पर जो और डाल दिया है आप वहां से जो check out कर सकते हो निकाल सकते हो लेकिन उसके लिए आपको premium वाला चीज है जो join करनी परेगी क्योंकि इस theme के साथ आपको बहुत सही चीज है unlock मिलती है जो कि रियल में पसंद आया और यहांपे आप आप जो dynamic वगरा भी on कर सकते हो तो आप चेक कर लेना इसके शूट वगरा दे लखाओ में यहां पर आपको notification हिस्टी वगरा देखनी को मिल जाता है जो कि आपका proper working है तो totally सारे customization आपको यहां पर मिलते हैं जो कि अच्छे तरीके से काम करता है उसमुद्ध सही लगा बट एक छोटी सी complain में यहां पर करना चाहूँगा इसके अंदर वह यह कि जब आप setting को open करते हो ना तो क्लिक करने के बाद कुछ second sometime delay करता है response देने में जो कि नहीं होना चाहिए लेकिन जब एक normal use कर ले तो अब दिक्कत नहीं आता बट कभी-कभी आपको यह चीज सील होगी साइड आपना भी तक नोटिस कर लिया हुआ इस वीडियो के अंदर इसके लावा मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आया smoothness related या फिर कोई भी अधर चीजों से related जो कि बिल्कुली मखन जैसा काम करता है और यह wallpaper लगाने के बाद यह जो widgets में अप्लाई किये उसके बा बाई default यहां पे setup के बाद आपको इतने ही system app देखनी को मिलते हैं बाकि आपने need के साफ से डाल सकते हो और battery drop के बाद के तो 63 के बाद morning में आता है यहां पे 60 जहां पे आप देखोगे कि 3% का battery drop हुआ है total 9 hours के आसफास में जो कि 8 hours 52 minutes का है और यहां पे CPU total normally काफी अच्छा र यहां पे आप देख सकते हो कि 45 गया है ज्यादा नहीं गया लेकिन हाँ गर्मी बहुँ ज्यादा बढ़ गए दो दियों से जैसे में आपका phone था heat होते हुए नजर आ सकता है और यह ज्यादा हीट वगरा करता है बाकि यहां पे सब कुछ normal दिखाई देता है momo वाले application के अ में सिकायत नहीं करूँगा बट आप बुस्ट मूड आन करें तो इसमें और इंप्रूब्मेंट आपको नजर आ जाएगा बाकि यहां पर बाकि दर चीजों के हम बात करें तो device certification आपको मिलता ही है L1 का support आपको मिल जाता है क्योंकि यह काफी सही तरीके से perform कर रहा है बट totally depend करता है आपके उपर आप इसे install करना चाहते हो नहीं mode on हो जाएगा आपके phone के उपर वसकर आपको PC से connect कर देना है connect करती है आपको bad file जो है उसे run करना है जहां पर पूछेगा क्या आपको root करना है या नहीं 1 & 2 उसके साफ से अपना pick कर लेना जैसके मैं अगर root करूँगा तो मैं one select करूँगा उसकर आपको extra option मिलेगा के सीव के सीवनेश्ट और मैलिक्स वगेरा तो उसके साफ से आप ABC जो भी है select करना इंटर कर देना उसकर पूछे है क्या आपको stock kernel दाना है या फिक कॉस्टम उसके साफ से आप CD जो भी है अपना pick कर लेना जैसके मैं यहां पर कर लोग यहां बल की रूप में तो मैंने बहुत साही टाइम लगता है उसके बाद आपको जो बूट लोगों देखनी को मिलेगा आप सेटक पर के इजली यूज कर पाऊगे आपको यहां पर कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला तो बस एक सिंपल सा गाइड आपको फॉलो करना है उसके वाल आपका है जो काम यहां बन जाएगा बाकर एक्स्टा फोन जो रखावा है उसे एक नोर मारना